इनमें हम उन नंबर की मुल्टिप्लिकेशन करेंगे जो लाई करते हैं हमारे 11 to 19 के बीच में तो हमारा पहले नंबर है 18 और दूसरा है 15 यानि आप 18 को 15 से multiply करना है तो इन में से हमें पहले देखना होगा बड़ा नंबर कौन सा है तो बड़ा नंबर है हमारे पास 18 अब 18 में दूसरे नंबर का पीछे वाला यानि 5 18 और 5 कितना होगा 23 उसको करेंगे 10 से multiply कर देंगे सबसे पहले और फिर add कर देंगे 8 और इंटु 5 यानि 40 को तो कितना होगा 230 प्लस 40 तू 70 अब दूसरा नंबर है हमारे पास 14 इंटू 17 सबसे बड़ा नंबर कौन से इन दोनों में से 17 17 में दूसरे का पीछे वाला यानि 4 17 प् कर देंगे 10 से multiply यानि 210 प्लस 7 इंटू 4 28 तो यानि 210 प्लस 28 यह देगा 238 अगला नंबर 12 इंटू 18 बड़ा नंबर कौन सा है 18 18 में दूसरे वाल नंबर के पीछे वाला यानि 2 को add करेंगे 18 प्लस 2 20 20 को 10 से multiply कर देंगे यानि 200 प्लस कर देंगे 8 इंटू 216 को तो कितना होग पीछे 78 कर देंगे 19 ने 78 करती हो जाएगा 26 उसमें कर देंगे 10 से multiply प्लस कर देंगे 9 इंटू 7 63 तो यह कितना बन जाएगा 260 प्लस 63 हो जाएगा 323